Uh, so good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel पे। और ये जो uh, मतलब अगर आप सिविल सर्विस या आईएएस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल से ज़रूर से जुड़ें और, और डाउनलोड करें Saurabh Pandey CSE app को। और just want to highlight this point कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है बिकॉज uh, जो भी प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशंस थी उनमें I am not associated presently, तो उसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर कोई भी किसी भी कारणवश अगर मान लो कोई कोर्स आता है, कुछ होता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि I am not associated with the previous organisations. तो थोड़ा सा आप अगर कुछ भी अगर आप डिसीजन लेते हो uh, मुझे देख के, तो फिर आप थोड़ा सा कंफर्म करें, ठीक है। I am not part of that organisation. तो जो भी मेरे सेशंस हैं वो YouTube channel Saurabh Pandey UPSC और जो ऐप है जहाँ पे मेरी लाइव क्लासेस आती हैं वो है Saurabh Pandey CSE app। और अब वेबसाइट भी लॉन्च हो चुकी है Saurabh Pandey UPSC dot com, उसमें आप जा सकते हैं और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपको पीडीएफ और ये सब भी अवेलेबल रहेगा। मैगजीन भी आपको उसमें मिल जाएगी, ठीक है। अक्टूबर की मैगजीन जल्द आने वाली है, that also you will get. तो शुरू करते हैं आज के जो टॉपिक्स हैं। आज के जो है टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आए हैं। फिलीपींस में अर्थक्वेक आए, तो यहाँ से ज्योग्राफी का क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम होता है, ये डिस्कस करेंगे। एपेक एंड चाइना यूएसए, तो एपेक के बारे में आज फाइव एम सीरीज में भी मैंने डिस्कशन किया था, सुबह फाइव एम सीरीज में भी है, बट यहाँ भी डिस्कस कर लेंगे। Israel Hamas and changing geopolitics बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा आपको, पहले भी कर रखा है, बट और भी हम लोग डिस्कस करेंगे जो है और टॉपिक है। और आखिरी में आज मेंस का क्वेश्चन, ये एसे का टॉपिक है, निबंध वीक में एक मैं आपको दूंगा, आपको लिखना है, बट इसका इवोल्यूशन I can not do, मतलब पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो जो क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं AAKLAN Series के अंदर, वो क्वेश्चन आज और कल में मैं पूरा इवेल्युएट कर लूँगा, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं क्वेश्चन आंसर अपने सबमिट करते हैं। कल मैंने पंद्रह या सोलह कॉपीज़ चेक की थी, तो जैसे जैसे समय मिलता है कॉपीज़ आपकी चेक होती रहती हैं। तो आपसे अनुरोध है कि AAKLAN Series का अगर आप हिस्सा हैं तो उसको बहुत अच्छे तरीके से सीरियसली लेते हुए अपने आंसर्स को लिखते जाएं, इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, ठीक है। आंसर्स जो हैं वो आप लोग आपको ज़रूर से लिखना है, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. अपलोड करते जाएं, जैसे जैसे लिखेंगे आप खुद से देखोगे काफ़ी इंप्रूवमेंट होगा। तो कुछ चीज़ें मैंने सेपरेट वीडियो भी AAKLAN Series के लिए यूट्यूब में डाला, प्लीज़ उसको सुन लें। उसमें मैंने सारी चीज़ें बताई कि आपको अपने आंसर का अप्रोच कैसे करना है, ठीक है। अब उन्हीं बातों को अगर मैं आपके नोट्स में लिख दूँ, आंसर में लिख दूँ, तो बहुत मुश्किल होता है लिख पाना इतना सारी चीज़ें बार बार। तो लेट्स सी, आज का देखो ऐसे का टॉपिक है, it is better to live, ऐसे का टॉपिक देख लो, it is better to live your own destiny imperfect than to live an imitation, than to live an imitation, than to live an इमिटेशन, ठीक है, somebody else life with perfection, ठीक है। हजार शब्द इसमें लिखना है, इसमें आपका इंटरनेशनल रिलेशन भी आ जाएगा, बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी, आप इसमें लिख सकते हो। और अच्छा खासा मतलब आपको सोचना पड़ेगा, you have to think and then only you can write, ठीक है, तभी आप अच्छा आंसर लिख भी पाओगे। अगर आप पहले सोचोगे अच्छे तरीके से then only you will be able to write also, तभी आप लिख भी पाओगे, ठीक है। So Saurabh Pandey CSE app download करके, आज कल संडे को वर्ल्ड कप का फाइनल भी है, बट टेस्ट होगा। पिछली बार दिवाली थी, इस बार आपकी ये है, तो शेड्यूल्ड है संडे को नौ बजे, और ये टेस्ट की फ्रिक्वेंसी बढ़ेगी जैसे जैसे एग्जाम क्लोज आएगा। तो एडवांस करंट अफेयर्स में प्रीलिम्स का जो टेस्ट है, टेस्ट नंबर फाइव, चार ऑलरेडी हो चुके हैं, पाँच और छठा जो है वो शेड्यूल्ड। आप में से कहते हैं सर पचास टेस्ट एक बार में क्रिएट कर दो, ये एडवांस करंट अफेयर्स है, पहले टॉपिक आएंगे तभी तो क्रिएट होंगे, मतलब पहले से पचास टेस्ट करंट अफेयर्स के कैसे क्रिएट हो सकते हैं, थोड़ा सा आप सोचें इस बारे में। तो यहाँ पे देखो शेड्यूल्ड है संडे को नौ बजे, तो आप Saurabh Pandey CSE app download करके इस टेस्ट को जरूर से दें और लाइव दें, ज़्यादा बेटर है, और रिजल्ट मैं पब्लिश कर दूंगा। तो इस ऐप को डाउनलोड करना है गूगल स्टोर में जाके, AAKLAN Series में आप अपने आंसर पोस्ट कर सकते हैं। और टारगेट UPSC प्रीलिम्स, ये ये एडवांस करंट अफेयर्स है, पचास टेस्ट हैं, इसका प्राइस है का, ये मंडे से ये प्राइस बढ़ जाएगा, ठीक है, मंडे से आपका ये प्राइस इंक्रीज हो जाएगा और अच्छा इंक्रीज हो जाएगा। आ, उसके अलावा चलो शुरू करते हैं। हाँ, एग्रीकल्चर ऑप्शनल भी सेकंड बैच जल्द लॉन्च होने वाला है, उसका भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। तो शुरू करते हैं। Let's see the first topic. The first topic is this is the two dead strong earthquake shakes south southern Philippines. अब ये एक टॉपिक बनता है, uh, ये टॉपिक आपका ज्योग्राफी का टॉपिक है, uh, और इसमें अगर आप स्टडी करते हैं ज्योग्राफी के टॉपिक पे, जैसे जिस तरीके के जो प्रश्न हैं वो आपसे पूछे जा रहे हैं, तो you will find this thing कि काफ़ी सारे जो ये प्रश्न आपके लिए बनते हैं, ये जो फ्रेम होते हैं वो कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से एक डेढ़ साल दो साल में जो है वो आते रहते हैं और वहीं से प्रश्न भी आपके लिए बनते हैं। खासतौर से अर्थक्वेक को लेके, वॉल्केनिक इरप्शन को लेके, क्लाइमेटिक फेनोमेना को लेके काफ़ी अधिक प्रश्न आते हैं। तो इसमें हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। देखो ये तो चलो एक इवेंट हुआ है, बट हमारे लिए एज अ स्टूडेंट हमें क्या चीज़ें देखनी चाहिए, हमें पहली चीज़ ये समझना है, हमें समझना है कि अर्थक्वेक अगर इस जगह पे आया है तो इसके पीछे रीज़न क्या है। तो अर्थक्वेक एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका जीएस पेपर वन के अंदर है मेंस में। अगर आप मेंस का देखोगे तो मेंस के अंदर जीएस पेपर वन में ये एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक आपके लिए बन जाता है, तो उसको थोड़ा सा देखते हैं और डिस्कस करते हैं। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको देखना है कि इसका लोकेशन क्या है जहाँ पे आपका अर्थक्वेक आया है। तो ये आपका जैसे ये रीजन है, ये फिलीपींस है, if you can see here this is Philippines, और ये फिलीपींस का इस रीजन के अंदर आपका डावाओ और इसके नीचे जनरल सैंटोस करके जगह है, यहाँ पे अर्थक्वेक आया, जो मतलब सदर्न फिलीपींस का जो रीजन है वहाँ पे आपका अर्थक्वेक आया है। तो अर्थक्वेक के लिए जो जो लोकेशन है, जैसे अब ज्योग्राफी की मैपिंग ही आपको यहाँ पे देखना है कि जनरल सैंटोस जो जगह है, इस जगह पे आपका अर्थक्वेक आया है। अब दूसरी चीज़ देखा जाए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो we we have read about plate tectonic theory. थोड़ा सा मैं ब्रीफ में आप लोग को बता भी देता हूँ जिनको नहीं पता है। तो अगर if you read about the plate tectonic theory, plate tectonic theory क्या कहती है? प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कहती है कि जो अर्थ है, आपकी जो अर्थ है, ये अर्थ का जो ऊपरी, अगर आप इसके मैकेनिकल डिवीजन करते हो तो ऊपरी जो हिस्सा है उसको हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? ऊपरी जो हिस्सा है, मैकेनिकल अगर आप डिवीजन करते हो लिथोस्फीयर है। इस लिथोस्फीयर के अंदर क्रस्ट है plus upper part of mantle, crust और अपर पार्ट ऑफ मेंटल, ये इसका हिस्सा है, crust and upper part of mantle, ठीक है। ये मिलकर आपका क्या बनाते हैं, जनरली आपके लिए बनाते हैं that is lithosphere, crust plus upper part of mantle, ये है। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो आपके लिथोस्फीयर है, जैसे अर्थ का जो ऊपरी सतह है उसे हम लिथोस्फीयर बोलते हैं, और लिथोस्फीयर में crust plus upper part of mantle. अब ये जो है लिथोस्फीयर डिफरेंट टाइप में, मतलब डिफरेंट आपके प्लेट्स में डिवाइडेड, मतलब फ्रेगमेंट्स में डिवाइडेड है, इनको हम प्लेट्स बोलते हैं। और ये जो प्लेट्स हैं, मान लो ज़मीनी स्तर पे है तो उसको कॉन्टिनेंटल बोलते हैं, कॉन्टिनेंटल शब्द उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, और समुद्र है तो उसको हम ओशनिक बोलते हैं। और ये भी आपको याद रखना है कि जो ओशनिक प्लेट है इसकी डेंसिटी जो है वो कंपेरेटिवली हायर होती है in comparison to the continental plate. अब ये जो प्लेट्स आपकी अलग अलग होती हैं, ये प्लेट्स आपस में आपकी इंटरेक्ट करती हैं। सपोज करो प्लेट एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, इसको बोलते हैं convergent, convergent, convergent plate boundary, इसको बोलते हैं कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज बोलते हैं। अगर वो एक दूसरे के पास आ रही हैं और एक दूसरे से दूर जा रही हैं तो उसको बोलते हैं डाइवर्जेंट। उसके लिए जो शब्द यूज़ होता है उसे हम डाइवर्जेंट बोलते हैं। तो कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट दो डिफरेंट चीज़ें हैं। तो यहाँ पे क्या है कि जहाँ भी ये स्थिति बनेगी जहाँ प्लेट आपस में मिल रही हैं, तो यहाँ पे एक दूसरे मतलब ये प्लेट मान लो नीचे जा रही है, इसको हम बोलते हैं सबडक्शन, ठीक है। इसके लिए जो शब्द हम यूज़ करते हैं वो है सबडक्शन। तो जो भी फेनोमेना हो, अर्थक्वेक हो रहा है, वॉल्केनिक इरप्शन हो रहा है, तो उसमें जो एक फेनोमेना है, जैसे अगर आप देखोगे नेपाल में अर्थक्वेक क्यों आया तो हमने डिस्कस किया है इसके बारे में। इसके अलावा अगर आप देखोगे इफ़ यू विल फाइंड कि इफ़ यू विल फाइंड कि जैसे uh, अफ़गानिस्तान में क्यों आया है, तो वो भी मैंने बता रखा है। मतलब we have discussed about multi plates, ऐसा कुछ कंसेप्ट भी मैंने आपको बताया था। आफ्टर शॉक बिफोर शॉक के अलावा एक कंसेप्ट हमने डिस्कस किया था, तो मल्टी प्लेट्स करके एक कंसेप्ट डिस्कस किया था। हो सकता है आप एनसीईआरटी में हो, क्या सकता है एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा अगर आप देखें तो you will understand these things, आप समझ पाएंगे कि ये सब जो ज्योग्राफी के इमर्जिंग कंसेप्ट्स हैं, ये इन्हीं से प्रश्न भी आपके लिए Prelims में भी बनते हैं, मैपिंग के और मेंस में भी बनते हैं। तो इसको बहुत अच्छे से फॉलो करना है। और अर्थक्वेक के लिए एक ये है ही, बाकी दूसरा फैक्टर फॉल्ट है। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताओ एक्सप्लेन करते हुए कि फॉल्ट अर्थक्वेक को कैसे कॉज करता है। थोड़ा सा लिखना, लिखोगे थोड़ा सा आपको याद रहेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको ये बता दिया कि बेसिकली ये कुछ ऐसी स्थिति रहती है। अब अगर हम देखते हैं फिलीपींस की, तो हमारे लिए जो फिलीपींस है, फिलीपींस को देखते हैं तो फिलीपींस आपका जो लोकेशन है वो ये फिलीपींस है।
ये आपका फिलीपींस है। अब आप देखोगे फिलीपींस के आसपास की प्लेट्स कौन कौन सी है। देखो यहाँ पे है इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, इधर क्या है इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। फिर इधर अगर आप देखोगे ये पैसिफिक प्लेट है, आपके पास पैसिफिक प्लेट। इधर देखोगे तो ये फिलीपींस प्लेट भी आपकी आ जाती है, ये इधर देखोगे तो ये यूरेशियन प्लेट भी आ जाती है। तो देखो कितनी सारी प्लेट्स हैं यहाँ पे, यूरेशियन भी आ गई, इंडो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट भी आ गई, पैसिफिक प्लेट भी आ गई और खुद फिलीपीन प्लेट्स भी है। तो इतनी सारी प्लेट बाउंड्रीज हैं। जब आपका इतनी सारी प्लेट बाउंड्रीज अगर प्रेजेंट हैं, if so many plate boundaries are present, अगर इतनी सारी प्लेट बाउंड्रीज प्रेजेंट है, then there is a high possibility of earthquake. Earthquake का बहुत पॉसिबिलिटी, हाई पॉसिबिलिटी रहती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना। कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि यहाँ पे कौन सा माउंटेन बन रहा है, इस जगह पे किस माउंटेन का फॉर्मेशन हो रहा है और इसके पीछे कौन सी दो प्लेट्स जिम्मेदार हैं, ठीक है, ये बताना। तो अभी आपके पास अगर आपसे पूछे कोई कि इस रीजन में अर्थक्वेक क्यों आता है, तो आपको बस ये फैक्टर्स बता देने हैं, that is more than sufficient. आप फिर से यहाँ पे देख लो, ये प्लेट्स के बारे में एक डायग्राम और भी है तो थोड़ा और समझ में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे एक छोटी और प्लेट भी है जिसका नाम सुंडा प्लेट भी है, मतलब छोटी छोटी माइनर प्लेट्स भी हैं, कैरोलिन प्लेट्स भी हैं, ये मैपिंग में प्रश्न आ सकता है, ठीक है। तो ये सुंडा प्लेट होगी, तो मतलब ये बड़ी प्लेट्स की छोटी प्लेट्स हैं। यांगसे प्लेट्स भी है, छोटी प्लेट्स हैं। इसके बाद ये मारियाना प्लेट्स भी हैं, ये पैसिफिक प्लेट्स भी हैं, ये अलग अलग छोटी छोटी प्लेट्स हैं, आमूर प्लेट्स भी हैं। तो ये छोटी प्लेट्स, मतलब ओवरऑल जो बड़ी प्लेट्स अभी इससे पहले वाली स्लाइड्स में मैंने दिखाई, और ये छोटी प्लेट्स हैं, ये फिलीपींस है। तो ये क्या है, these are the small plates. क्या है दीज, ये सब क्या है, ये आपकी छोटी प्लेट्स हैं जो कि इस जगह पे प्रेजेंट है। These are the small plates which are present here यहाँ पे। तो अब इतनी सारी जब प्लेट्स आपकी प्रेजेंट होंगी तो there is again a high possibility of earthquake, ठीक है। Even for there is high possibility of volcanic eruption as well, वो भी स्थिति यहाँ पे बनी रहती है। तो दोनों की पॉसिबिलिटी। नेक्स्ट देखते हैं, building the floor moves by the US. अब यहाँ पे देखो बहुत सारे आर्टिकल्स इस एरिया में आपके आएंगे और जो भी आर्टिकल्स आएंगे उस पर हम लोग चर्चा भी करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए कुछ पॉइंट्स हैं। और अभी अगर आपने देखा होगा चाइना के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने यूएस में गए हैं, तो चाइना यूएस रिलेशनशिप पे अभी कई आर्टिकल्स आएंगे, आप एक दो पेज छोड़ के रखो साथ में ही। तो ये आईआर का टॉपिक है, ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशन का टॉपिक है, चाइना और यूएस रिलेशनशिप, तो बहुत अच्छा टॉपिक है। इसके कुछ पॉइंट्स देखते हैं अभी, और भी कई सारे आर्टिकल्स जो हैं वो इस पर आएंगे, ज़रूर से ज़रूर आएंगे। अब इस पर मैं और ज़्यादा आपसे भी एक एडिटोरियल है उस पर जब मैं चर्चा आपसे करूंगा तो उस पर और डिटेल में हम लोग जाएंगे, ठीक है, और डिटेल में जाके और चीज़ें समझेंगे, क्योंकि रिश्ते जो हैं इनके बीच का जो चल रहा है तो आ, वो बहुत सारे लेवल पे पूरे विश्व में प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए मतलब एक फैक्टर है आज के समय में, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या बात है, इस इस आर्टिकल के अंदर कुछ बातें मेंशन्ड है तो उसको देखते हैं, कुछ पॉइंट्स है उसको आप लोग नोट कर लो चाइना यूएस रिलेशनशिप में। तो पहली चीज़ तो आपको देखना है यहाँ पे कि ये जो सबमिट हुई है इसके पीछे क्या है। ऐसा नहीं कि चाइना के प्रेसिडेंट ऐसे ही चले गए हैं, तो यहाँ पे ये एक सबमिट हुई थी, एपेक की सबमिट आपकी हुई थी, और एपेक के आज फाइव एम सीरीज़ में भी इसके बारे में मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया, यहाँ भी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये सबमिट हुई थी इस अपेक में, जो एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक पार्टनरशिप है, इसी की साइडलाइन में ही सबमिट आपकी हुई थी। तो यहाँ पे क्या है कि कई चीज़ों पर ये लोगों ने कहा कि एक प्रकार से कहा कि like they have involve several concrete agreements, जिसमें restart military to military direct dialogue, मतलब मिलिट्री और मिलिट्री की बातचीत हो। फिर जो आपका लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जो भी रिस्क है उस पर चर्चा है। अगर आप इंडियन प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट को आज देखें तो उन्होंने भी डीप फेक के बारे में बताया है, डीप फेक पर हमने भी चर्चा की है, उसके पीछे जो टेक्नोलॉजी है उस पर भी चर्चा की है, ठीक है। जनरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कंसेप्ट पर भी हमने चर्चा कर रखी है, है। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है, प्रश्न आपके लिए बिल्कुल फ्रेम इन सब जगहों से हो सकता है, क्योंकि देखो इतने बड़े लीडर्स और ये सब इस कंसर्न में हैं कि जो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो किस प्रकार से आ, मतलब इम्पैक्ट डाल सकता है, ह्यूज इम्पैक्ट आपका डाल सकता है। तो ये यूएस और चाइना के डिस्कशन में भी ये सब बातें जो है हाईलाइट जो है किया गया है। फिर ये भी है कि establishing a floor to the relationship, it floor to the relationship ये लाइन आप यूज़ कर सकते हो, कई जगह में वो क्या बना सकते हो। फ्लोर टू रिलेशनशिप मतलब आप एक बेस बना रहे हो ना अपने रिश्ते के लिए, क्या कुछ बेस होगा। अब जैसे इन्होंने क्या किया था कि जैसे बाली में भी थोड़ी बहुत बातचीत हुई थी, फिर ये क्या हुआ कि यूएस में ये कहा गया कि, कि स्पाई बैलून आया है उड़ता हुआ और उसने मतलब वो चाइना का है और इस वजह से फिर रिलेशनशिप काफ़ी दिक्कत हो गई, मतलब ये स्थिति आपकी रही। तो ताइवान पे भी देखा जाए तो ताइवान पे भी इश्यूज चल रहे हैं, ताइवान पे भी जो है इश्यूज आपके चल रहे हैं। तो यहाँ पे भी आ, मतलब आ, जो यूएस है वो चाइना के इंटरफेरेंस को थोड़ा सा नेगेट करता है और और चाइना कहता है कि आप ताइवान हमारा हिस्सा है और आप वहाँ पे एंटर मत करो, ये सब चीज़। अब ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है, इस पर और भी मैं चर्चा करूँगा। जैसे आप ये देखो, इस बात को ध्यान सुनना, देखो यूएस ना वेस्ट एशिया से निकल कर अफगानिस्तान से निकला, फिर अपना इन्फ्लुएंस जो भी उसका प्रेजेंस है वेस्ट एशिया के अंदर वहाँ से वो निकला बाहर, और उसका सारा फोकस जो है वेस्टर्न पैसिफिक ओशन पे था। वेस्टर्न पैसिफिक ओशन अगर वो पूरा प्रेजेंस बना लेता तो एक तरफ चाइना को भी काउंटर कर सकता था, ऊपर रशिया को भी काउंटर कर सकता था और नॉर्थ कोरिया को भी काउंटर कर सकता था। तो इस रीजन में उसे ताइवान में प्रेजेंस भी उसका इंक्रीज होता, तो चाइना के लिए भी डर का एक वो था। तो अब देखो लड़ाई इसी चीज़ की है। अब चाइना ये चाहेगा या रशिया ये चाहेंगे कि पूरे तरीके से वेस्टर्न पैसिफिक ओशन पे यूएस बहुत स्ट्रांग नहीं हो जाए, और स्ट्रांग कब होगा जब अपना सारा वो फोर्स इधर ही लगा दे, सारा कंसंट्रेशन इधर ही लगा दे। अब ISRAEL हमास का जो ये इशू हुआ है, तो ये जो इशू है इससे क्या है कि दोबारा से यूएस अपना प्रेजेंस वेस्ट एशिया में दोबारा से उसे रखना पड़ेगा अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए। तो वो पूरे तरीके से अपना ध्यान वेस्टर्न मतलब वेस्टर्न पैसिफिक ओशन पे नहीं रख पाएगा। तो ये सब चीज़ें हैं, मतलब ये सब चीज़ें इंटरनेशनल लेवल पे जो बहुत ही बड़े माइंड्स होते हैं, अब उनमें ऐसे कोई लोगों की लाइफ और ये सब इतनी उनके लिए मैटर नहीं करती, भले वो बातों में बोल दें वो अलग बात है, लेकिन उनके लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये सब चीज़ें वो स्टेप ले लेंगे कि हज़ार दो हज़ार लोग मर जाएँ तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो देखेंगे हमारे देश के लिए फ़ायदा क्या है। चाइना भी इसी कंटेक्स्ट में सोचेगा। तो ये ये थोड़ा सा है।
अब यहाँ पे कहा गया कि जैसे कि सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि जो भी इनके बीच में गैप है, ये डिफरेंसेस हैं, उसको आप कैसे मेंटेन करते हो। देखो जिस चीज़ पे आप लोग एग्री कर रहे हो, जिस चीज़ के लिए आप लोग बढ़िया तैयार हो, ठीक है, बढ़िया रिश्ता है आपका, तब तक तो ठीक है, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ आती है, जो जो आपके बीच में गैप है, जो आपके बीच में डिफरेंसेस हैं, उन डिफरेंसेस को आप कैसे मैनेज करते हो, how you are managing those differences, ठीक है। जो डिफरेंसेस हैं उन डिफरेंसेस को आप किस तरीके से मैनेज करते हो, दैट इज़ द केस। तो अपना जो रिलेशनशिप है, जो भी आपका रिश्ता है या जो रिलेशनशिप है, तो उस रिलेशनशिप में आपसी डिफरेंसेस को किस तरीके से मेंटेन करते हो, दैट इज़ देयर, ये ये ज़रूरी है। तो इनको भी इसी बात पर थोड़ा सा चर्चा करना पड़ेगा, इस चीज़ को देखना पड़ेगा और ये भी देखना पड़ेगा, ये लाइन भी बहुत अच्छी लगी है कि इनको पता है कि ये एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स हैं, मतलब दे आर अवेयर कि यूएस और चाइना ये दोनों एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स हैं। अब कंपटीशन को ये कैसे मैनेज करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखो कंपटीशन का मतलब ये नहीं कि एक दूसरे के एक दूसरे को नुकसान ही करे। क्या इज इट पॉसिबल कि आप रिस्पॉन्सिबली कंपटीशन को मैनेज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, दैट इज़ देयर. तो ये एक सोचने वाली बात है कि कंपटीशन कैसे मैनेज करते हैं आपस में, जो कन्फ्लिक्ट और कंपटीशन है वो किस तरीके से ये मैनेज आपका आ, करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन बन जाता है। एंड ये एक तरीके से जो भी जिस तरीके से ये मैनेज करते हैं, they will it will also provide एक प्रकार से कुछ पॉइंट्स हमें भी मिलेंगे कि हम और चाइना किस तरीके से, मान लो एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, और जो भी डिस्प्यूट है, कन्फ्लिक्ट है, कोऑपरेशन है, कन्फ्लिक्ट कंपटीशन है, उन चीज़ों को कैसे मैनेज करते हैं। तो अगर यूएस और चाइना मैनेज कर सकते हैं, अगर वो कुछ स्टेप्स लेते हैं, तो हमारे लिए भी एक सीखने की चीज़ होगी, हम भी उस चीज़ को सीख के और आगे जो है वो बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं एपेक के बारे में। एपेक पे आज फाइव एम सीरीज़ में मैंने डिस्कस भी किया हुआ है काफ़ी सारी चीज़ें। तो इवन ज्योग्राफी एनवायरनमेंट साइंस के जो एडवांस टॉपिक्स हैं वो भी आपके फाइव एम सीरीज़ में कवर होते हैं यूट्यूब के अंदर, ठीक है। तो उसको प्लीज़ सीरियसली करें अगर आप सिविल सर्विस का कर रहे हैं। About APEC, Asia Pacific Economic Cooperation, तो ये थोड़ा सी चीज़ें आप रट लो कि इसमें टोटल आपके पास जैसे आ, टोटल आपके पास 21 मेंबर्स हैं और इकोनॉमिक पार्टनरशिप है। देखो एशिया पैसिफिक अगर आप मैप में अभी मैं शो करता हूँ, ठीक है, तो एशिया पैसिफिक जो इकोनॉमिक कोऑपरेशन है ये क्या है, एक रीजनल इकोनॉमिक फोरम है। 1989 को इसका स्टैब्लिश किया था और एशिया और पैसिफिक रीजन में जो एक इंटरडिपेंडेंसी बन रही है उसको देखना और साथ में ये इंश्योर करना कि कैसे हम साथ में आके आर्थिक लेवल पे साथ में आके व्यापार कर सकते हैं, अपने जो लोग हैं उनकी प्रॉस्पेरिटी के लिए काम कर सकते हैं, रीजनल इंटीग्रेशन प्लस ट्रेड आस्पेक्ट पे फोकस कर सकते हैं, एक जो इकोनॉमिक ग्रोथ अचीव कर सकते हैं जिसमें पूरे उस रीजन का जो ग्रोथ है वो आपका होगा। तो ये सब इसके एम हैं। हो सकता है एपेक के एम ऑब्जेक्टिव से भी आपसे पूछ ले। तो जैसे आज फाइव एम सीरीज़ में मैंने आपसे एपेक के बारे में डिस्कस किया है, N H C C X के बारे में डिस्कस किया है, एम एस सी आई के बारे में डिस्कस किया है, इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल के बारे में डिस्कस किया, और भी आठ टॉपिक्स हैं वो डिस्कस किया। ठीक है, अब यहाँ मैंने ये इसलिए पोस्ट कर दिया कि यहाँ भारत का गलत मैप दिया हुआ है, तो देखना पड़ता है। तो अब ये देखो, ये सारे के सारे देश हैं, जैसे Canada, United States, Mexico, Peru, Chile, New Zealand, Papua New Guinea, Australia, Singapore, Indonesia, Malaysia, Thailand, China, Korea, Japan, Chinese Taipei, Taiwan, Hong Kong, Republic of Philippines, Vietnam, Brunei, ये सब देश क्या हैं, रशिया, ये सब देश क्या हैं, they are part of APEC. अब आपको ये समझना है कि इंडिया इसका हिस्सा नहीं है, India is not part of it. India ने कोशिश भी की लेकिन मतलब वो कह दिया कि मतलब ये दूर है, पार्ट नहीं है, ऐसे कुछ बोल दिए। अब इस पूरे रीजन का एक इकोनॉमिक इंटीग्रेशन, ठीक है, देखो इसका एम क्या है कि इस पूरे रीजन को कनेक्ट किया जाए। और अगर सपोज करो कि इनके बीच में और इनके बीच में कोई ज़्यादा गैप ना हो, सपोज करो, क्योंकि देखो एक चाइना रशिया का कंपटीशन है आपस में, तो ये बनेगी तो है नहीं इनकी, तो इसलिए ये ये यूनिट डेवलप होना बहुत आसान नहीं है। लेकिन अब देखो अगर आज के समय में क्या है कि इंडिया और सेंट्रल पैसिफिक ओशन को इंक्लूड किया किया गया है, तो इस रीजन को डेवलप किया जा रहा है। ठीक है, आप देखोगे ना तो इस रीजन को डेवलप किया जा रहा है, इंडो पैस जो जिसे हम इंडो पैसिफिक भी बोलते हैं। तो देखो एशिया पैसिफिक रीजन है वो आ, इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, लेकिन उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं। लेकिन इंडो पैसिफिक पे फोकस, क्योंकि यहाँ पे इंटरेस्ट कन्वर्ज कर रहा है यूएस का भी, इंटरेस्ट कन्वर्ज कर रहा है जापान का भी, इंटरेस्ट कन्वर्ज कर रहा है ऑस्ट्रेलिया का भी, और इंटरेस्ट कन्वर्ज कर रहा है इंडिया का भी। तो आप देखो मेजर जो पावर है, चाहे वो इंडिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, और इधर आपका यूएस हो गया और जापान हो गया, तो ये पूरा का पूरा अगर आप देखो तो ये पूरा का पूरा जो है ये एक तरीके से इंटरेस्ट का कन्वर्जेंस इन देशों के बीच में आपका बन जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ये थोड़े से इसके आ, क्या ये काम करते हैं, ये थोड़े से आप लैंग्वेज देख लेना। इसमें जैसे गुड सर्विस इन्वेस्टमेंट और पीपल देश के बीच में इजीली मूव करे। मान लो यूएस ऑस्ट्रेलिया में कुछ भेजना चाहता है या चाइना पे कुछ, रशिया पे भेजना, इजीली चीज़ें मूवमेंट आपका हो सके, उनके जो भी प्रोडक्ट है उसमें इधर उधर के टैक्सेस ना हो, बिजनेस आसानी से हो सके, यही सब है। और इसमें ये भी है कि जो भी रेगुलेटरी सिस्टम है, रेगुलेशन है, उसको एक सर्टेन सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स और पॉलिसी के तहत किया आपका जाएगा, और ईजिली चीज़ों को एक्सपोर्ट किया जा सकता है, इंपोर्ट किया जा सकता है, मतलब व्यापार आसानी से हो जाए ऐसा इनको इंश्योर करना है। ठीक है, व्यापार एक आसानी से हो जाए ऐसा इनको इंश्योर करना है। ठीक है, सेशन लाइव देख रहे हैं या प्रीमियर वीडियो जो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर से प्रेस करें। आप सेशन देखते हैं तो लाइक बटन प्रेस करने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और जो अभी टेस्ट शेड्यूल्ड है प्लीज़ उसको कल संडे का जो टेस्ट है एडवांस करंट अफेयर्स का, प्रीलिम्स का पांचवा टेस्ट है, पांचवा टेस्ट। अब आपकी नींद मान लो पैंतालीसवें टेस्ट में जगेगी तो फिर पीछे रह जाओगे। आपके कॉम्पिटिटर्स तो हैं ही, लगभग उसमें 200 के आसपास स्टूडेंट्स हैं, 200 के आसपास सभी स्टूडेंट्स उसका हिस्सा हैं। और आप लोग ये जो Saurabh Pandey CSE app के अंदर टेस्ट होगा उसको सीरियसली लेके और आप करें, ठीक है। और टेस्ट दे के चलो क्या स्कोर आता है वो आप लोग शेयर करें। आपका माइंड एकदम से मतलब आसान नहीं होगा, आप इवन माइनस में स्कोर कर पाए करेंगे। कई लोग अगर नहीं पढ़ते हैं तो माइनस में स्कोर करोगे, बट घबराना नहीं है, उस पर मैं कार्य करूँगा। अभी आपके लिए इसीलिए फाइव एम सीरीज़ भी स्टार्ट की है। और ये जो एडवांस पार्ट है करंट अफेयर्स का, ये देखना। सी सेट की क्लासेस आपकी स्टार्ट हो जाएंगी ट्यूसडे से रात को नौ बजे सी सेट की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। और जो टीचर हैं आपके वो कैट और आईआईटी से हैं, ठीक है, तो उनका भी इंट्रोडक्शन आपको मंडे को हो जाएगा। और इसी तरीके से इकोनॉमी की क्लासेस भी जो है, और जो इकोनॉमी की क्लासेस भी जल्द स्टार्ट होंगी, बातचीत चल रही है। और जो टीचर हैं वो भी आपके मतलब लंदन से पास आउट हैं, लंदन से उन्होंने पढ़ाई की है इकोनॉमिक्स के फील्ड में, और दिल्ली यूनिवर्सिटी के टॉप कॉलेज से पढ़ाई की है, ठीक है। तो लंदन से भी पढ़ाई की है और दिल्ली यूनिवर्सिटी के टॉप, अब उसमें आप डिफरेंस देखना तो काफ़ी आपको अंतर मिलेगा। शॉर्ट वीडियो भी डले हुए हैं तो टीचर को आप देख भी सकते हैं, ठीक है। तो उनको मैंने बहुत रिक्वेस्ट की है कि इकोनॉमिक्स जो है ख़ासतौर से यूपीएससी के लिए आपको जो है पढ़ाएं, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज़ है इस फील्ड के अंदर, चीज़ों को लेके वो कंटेंट भी बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करता है। तो इकोनॉमिक्स है, सी सेट है, एडवांस करंट अफेयर्स है, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, ऐसी चीज़ें जो है मेरे द्वारा आपके लिए कवर कराई जाएंगी और यूट्यूब के अंदर अभी होंगी, है ना। तो आप लोग जुड़े रहें, पढ़ते रहें, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसा मैंने आपको हमेशा से कहा है, जहाँ कंटेंट अच्छा मिले ना उस पर अपनी लॉयल्टी बना के रखनी है। कंटेंट के प्रति लॉयल्टी रखो, हमेशा कंटेंट के प्रति लॉयल्टी रखो। इवन अगर आपको कहीं अच्छा और कंटेंट मिलता है, अच्छा कंटेंट का मतलब ये नहीं कि कोई मीठी मीठी बातें कर रहा है, अच्छे कंटेंट का मतलब ये है कि कंटेंट जो आपको पढ़ाया जा रहा है वो एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ये देखना है। हम टीचर के रेपुटेशन पे जाते हैं, ना कि कंटेंट पे जाते हैं। कंटेंट पे आप देखो कंटेंट किसका, कई कई लोग आपको ऐसे भी मिलेंगे जहाँ पे कंटेंट बहुत अल्टीमेट दे रहे हैं, बट हम हो सकता है क्योंकि थोड़ा डिफिकल्ट कंटेंट वो दे रहे होंगे, आपको लगे यार ये समझ में नहीं आ रहा है तो चलो कुछ आ, आसान चीज़ कर लेते हैं। आपको ऐसे भागना नहीं है, आपको देखना है कि मेरे लिए खासतौर से बिगिनर है, क्योंकि देखो जिन्होंने दो तीन बार झेल रखा है, प्रीलिम्स नहीं निकला है, तो वो उनका दिमाग फिर तीन साल बाद सही हो जाता है। लेकिन अभी मान लो आप इनिशियल फेज में ही हैं, आप तैयारी कर ही रहे हैं, तो आपको लगेगा यार नहीं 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 मैं, मैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं कुछ आसान कर दूँ। फिर आपको कोई वन लाइनर पढ़ाएगा तो आपको सोचेगा हाँ ये मैं समझ में आ रहा हूँ। तो बट आप इस चीज़ को समझें कि वो कंटेंट आपके काम क्यों कैसे आएगा जब वो कंटेंट एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से है ही नहीं। तो यहाँ पे आप ये मत समझें कि आपको क्या समझ में आ रहा है वो आप उस पर पीछे भाग रहे हैं। आप देखो कि जो कंटेंट आप पढ़ रहे हो और इतने बड़े एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो, तो हो सकता है इनिशियल फेज में आपको चीज़ें समझ में आए, लेकिन बाद में जब आप उस कंटेंट को सुनते रहोगे सुनते रहोगे तो अपने आप चीज़ें समझ में आएंगी और आप अच्छा कर सकते हो। ये चीज़ें मैं हमेशा आपको एडवाइस करता हूँ और अभी भी मेरी इसी में एडवाइस है। और यही जो है मेरा फोकस भी है कि जो भी इस चैनल के अंदर लोग पढ़ाएँ वो इस बात को मतलब इस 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 सिस्टम को हम लोग फॉलो भी कर रहे हैं कि भले दो तीन लोग भी हों बट वो क्वालिटी पर्सन हो और प्लस अपने सब्जेक्ट पे बहुत अच्छी पकड़ हो। ऐसा नहीं कि इधर उधर का सिर्फ ज्ञान जो है वो दिया जा रहा है, तो वो अवॉइड करना है। तो जैसे एक सी सेट के टीचर आपके आईआईटी दिल्ली से हैं, उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि जो आपके इकोनॉमिक्स के टीचर आएंगे वो आपके, आप कह सकते हैं लंदन से हैं, आ, मतलब लंदन के बहुत ही फेमस इकोनॉमिक्स का जो कॉलेज है वहाँ से पास आउट हैं। और आपके जो जैसे आ, मैं हूँ ही तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ आपके, तो हम लोग तीन तीन लोग तो हैं ही, प्लस कुछ और भी आएंगे। एक प्रोफेसर है, उनसे भी मेरी बात हो रही है जो आपको सो आ, मतलब बहुत ही सीनियर प्रोफेसर है, सेवेंटी फाइव प्लस एज है, तो वो भी चीज़ें आपको थोड़ा सा कन्वे करेंगे। तो आप डिस्कशन, वैल्यू सिस्टम, एथिक्स पर चर्चा करेंगे। तो ये सब ऐसे धीरे धीरे चीज़ें आप सीखते जाएंगे और क्वालिटी कंटेंट आप फोकस करेंगे, पढ़ेंगे, तो वो चीज़ आपके माइंड के जो थॉट प्रोसेस है उसको भी अच्छा करेगा। एग्जाम के प्रति जिस तरीके का थॉट प्रोसेस आपको चाहिए वो थॉट प्रोसेस आप डेवलप कर पाएंगे। बाकी देखो इन्फॉर्मेशन और ये वन लाइनर चीज़ें तो आपको दुनिया भर में आपको मिलती रहेगी। चलो शुरू करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं geopolitics fallout of Israel Hamas. तो देखो इसमें मैं आपको जो भी इसमें कहानी लिखी हुई है उसको एकदम कहानी के रूप में एक्सप्लेन करता हूँ। तो इसमें फिर आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगा, तो आप लोग उससे चाहो तो रीड कर लेना। तो यहाँ पे बहुत ही ध्यान से इस पूरी कहानी को सुनना है और इस कहानी किरदार को सुनना है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरनेशनल GEOPOLITICS को ये अफेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो इसको समझते हैं। पहले भी इस पर मैंने चर्चा की है और सु, सुनना आप लोग ध्यान से सुनना, ठीक है। मैं इस पर अभी लिखूंगा नहीं, इसमें कहानी के रूप में ही है। देखो एक चीज़ हमेशा से याद रखनी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखो इंटरनेशनल एस्पेक्ट में चीज़ें आइसोलेटेड नहीं होती हैं। अगर आप इश्यूज़ को आइसोलेटेड देखोगे ना तो फिर हमें हम उसी इशू के बहुत ही फ्रेगमेंटेड और बहुत ही लिमिटेड पर्सपेक्टिव को ही कैरी कर पाएंगे। अब ये समझ लो कि वेस्ट एशिया की स्थिति को आप पहले समझो। वेस्ट एशिया की स्थिति ये है कि यूएस इस जगह पे अपने प्रेजेंस को या वेस्टर्न कंट्रीज इस जगह पे अपने प्रेजेंस को उन्होंने बढ़िया तरीके से प्रेजेंस को बना रखा था। क्यों बना रखा था? क्योंकि ऑयल एक बड़ा इंपॉर्टेंट सोर्स है और इस रीजन में ऑयल था। एनर्जी सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट में वो अपना प्रेजेंस यहाँ बना के रखना चाहते थे। लेकिन धीरे धीरे जब ऑयल पे डिपेंडेंसी जो है आपकी रिड्यूस होने लगी, उन्हें पता है कि अब देश जो है रिन्यूएबल की तरफ जाएंगे, तो अपने इन्फ्लुएंस को धीरे धीरे वहाँ से रिड्यूस करते गए। पहले अफगानिस्तान से यूएस गया, फिर वेस्ट एशिया के अंदर भी अपने प्रेजेंस को जो है रिड्यूस करने लगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंस है। देखो किसी चीज़ की इंपॉर्टेंस है तो आप उससे रिश्ते बना के रखोगे, किसी चीज़ की इंपॉर्टेंस नहीं है तो आप सोचोगे छोड़ो यार क्या करना है। अब ये तो हो गया यूएस की, यूएस यूएस धीरे धीरे विड्रॉ करके अपना सारा का सारा फोकस वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन की तरफ लगाने लग गया। क्यों? क्योंकि वहां पे उसको चाइना, रशिया और इन सबको काउंटर करना था, इंडो पैसिफिक का जो ग्रुपिंग है उसको उसको बढ़ाना था। लेकिन वेस्ट एशिया में भी डेवलपमेंट हो रहे हैं। सऊदी अरेबिया, यूएई जैसे, बहरीन, कुवैत जैसे देश हैं, उनको लगता है यार कि ये बात सही है कि पहले हमें जब भी आ, है ना, जब भी जब भी पैसे की ज़रूरत थी तो हम इतना पैसा क्यों कमा पाए, हम इसलिए पैसा कमा पाए बिकॉज बिकॉज हमारे पास वेल है और ऑयल की अच्छी खासी डिमांड है। तो ऑयल की क्योंकि अच्छी खासी आपकी डिमांड है तो हमें जब भी पैसे की ज़रूरत, हम जब भी पैसे की ज़रूरत है तो हम जो है इस ऑयल ऑयल को बेच के और कमा सकते हैं। लेकिन फ्यूचर में तो ऑयल का डिमांड इतना नहीं रहेगा। उन्हें भी पता है कि हमें एक अलग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की तरफ जाना पड़ेगा और इसके लिए हमें वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ अपने रिश्ते थोड़ा ठीक करने पड़ेंगे। तो इन्होंने क्या किया, वेस्टर्न कंट्रीज़ रीच कैसे किया जाए, तो यूएस ने ISRAEL को पकड़ा और ISRAEL और ये कुछ अरब अरब देशों ने अब्राहम अकॉर्ड साइन किया। और ISRAEL और जो ये जो देश हैं जैसे सऊदी अरेबिया है आपका, कुवैत, बहरीन, वैसे सऊदी अरेबिया तो ऊपर अलग से था, लेकिन जैसे कुवैत, बहरीन और ये सब देशों ने अब्राहम अकॉर्ड साइन किया, यूएस ने मीडिएट किया और ISRAEL के माध्यम से और अब्राहम अकॉर्ड के माध्यम से यूएस अपने इन्फ्लुएंस को इस रीजन में मेंटेन करके रखना चाहता था, लेकिन यूएस डायरेक्टली इस जगह पे इन्वॉल्व नहीं होना चाहता था। इस रीजन का जो इंपॉर्टेंस है फर्दर जो है, जैसे मान लो जी ट्वेंटी में India Middle East economic corridor जो बनाया गया, तो यहाँ से इंडिया से होते हुए और ISRAEL, मैंने वो पहले डिस्कस भी किया, ISRAEL से होते हुए आगे तक यूरोप की कनेक्टिविटी बनाना, इससे क्या होगा कि एक कॉरिडोर भी बन जाएगा, तो धीरे धीरे जो एक आप कह सकते हैं पाकिस्तान पे डिपेंडेंसी है वो रिड्यूस होगा और इंडिया को डायरेक्ट यूरोपियन देशों से कनेक्ट किया जा सकता है। अब ये भी आप समझो कि ये कॉरिडोर बनाया क्यों गया, क्योंकि अगर आप सेंट्रल एशियन रीजन पे जाओगे तो सेंट्रल एशिया और इसके आसपास जो भी है रशिया और चीन का बहुत प्रेजेंस है, तो वहाँ पे कॉरिडोर बना पाना आसान नहीं है। पाकिस्तान से हम इधर से ब्लॉक्ड हैं, ऊपर साइड चाइना से इतना अच्छा रिश्ता नहीं है, तो हमारे पास भी यही रास्ता है कि इस India Middle East economic corridor को डेवलप किया जाए और जो है वो यूरोप तक हम अपना इंटीग्रेशन करें। और वेस्टर्न कंट्रीज़ को भी ये है कि इंडिया उनके साथ ही है, तो फिर ये कॉरिडोर बनेगा तो इंडिया का मार्केट भी वो एक्सेस कर सकते हैं और इंडिया एक तरीके से वो डेवलप कर सकते हैं, चाइना के सामने उसको खड़ा कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। अब इसी बीच में क्या है कि इस बीच में जो एक चिंता का विषय है, रशिया और चाइना को भी क्या लगता है, रशिया और चाइना को एक चिंता का विषय ये लगा कि यार अगर ये कॉरिडोर बन जाता है तो वो जो एक यूरेशियन ब्लॉक बनाना चाहते थे तो वो तो नहीं बना पाएंगे और सक्सेसफुल नहीं होंगे, तो उनको ये है कि इस इस कॉरिडोर को कैसे रोका जाए। दूसरा एक बात ये भी चल रही चल रही थी उनके मन में कि जैसे फॉर एग्जांपल कि जैसे मान लो क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज या यूएसए की बात करें, वो इस वेस्ट एशिया से इतना अपना प्रेजेंस जो है वो इस जगह से रिड्यूस कर रहे थे, इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे थे, तो सब सऊदी अरेबिया और ये सब लोग भी अपनी independent foreign policy independent foreign policy लेकर जा रहे थे, वो चाइना रशिया के साथ अपना इंगेजमेंट बढ़ाने की भी कोशिश कर रहे थे। इसी बीच में कि पूरे तरीके से ये अलग ना हो जाए तो यूएस ने भी ISRAEL के माध्यम से अब्राहम अकॉर्ड साइन करा के इनको अपने साथ रखा और कोशिश कहने कहने की बात की कि देखो जब आपको अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटी को डाइवर्सिफाई करना है उस स्थिति में आपको ये जो ISRAEL के साथ रिश्ते हैं उसको मेंटेन करते हुए आप वेस्टर्न कंट्रीज़ तक रीच कर सकते हो। और उनको भी लगा कि अगर हमने अपने ISRAEL के साथ अच्छा रिश्ता बना लिया तो फिर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ तक भी रीच कर सकते हैं और एक एक प्रकार से जो टेंशन है वो इस रीजन में रिड्यूस हो सकता है। अब अब यहाँ पे देखो हमस और ईरान और इनकी चिंता का विषय ये था कि इनको ये लग रहा था कि यार ये जो बातचीत चल रही है इसमें हम लोग साइडलाइन हो रहे हैं, क्योंकि ईरान ये सब इंक्लूडेड नहीं, तो दूसरा फिलिस्तीन का इशू साइडलाइन हो रहा है। तो अब चाइना ने कहा कि देखो अगर तुम लोगों ने कुछ किया नहीं तो फिर ये फिलिस्तीन का इशू साइडलाइन हो जाएगा, हमस भी इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ गया, ईरान को भी सपोर्ट जो है उसने भी प्रोवाइड किया, सबका इंटरेस्ट कन्वर्ज कर रहा था। रशिया चाइना को लगता था कि यार ये अगर कुछ ऐसी स्थिति बन जाए कि फ़लस्तीन का इशू राइज हो जाए तो फिर आ, ये कॉरिडोर और ये सब जो भी है आ, वो नहीं हो पाएगा, वेस्ट के प्रति दोबारा से नेगेटिव सेंटिमेंट जो है दोबारा से डेवलप हो जाएगा। तो उन्होंने हमस को जो है प्रमोट किया और ये अटैक हुआ। अटैक होने के बाद ISRAEL ने दोबारा से जो हमला वो कर ही रहा है, इससे बहुत ही नेगेटिव सेंटिमेंट डेवलप हो गया अरब वर्ल्ड में वेस्टर्न कंट्रीज़ के प्रति। तो अब अब्राहम अकॉर्ड के प्रिंसिपल्स को इम्प्लीमेंट करना इतना आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि नेगेटिव सेंटिमेंट्स जो हैं वो डेवलप हो गए। सऊदी अरेबिया खुल के सामने तो नहीं आया, लेकिन उसको भी पता है कि अगर उसने अभी कुछ ऐसा प्रोएक्टिव स्टेप नहीं लिया या कुछ बोला नहीं अगेंस्ट या फ़िलिस्तीन इशू पे अगर उसने कुछ बोला नहीं या ISRAEL के प्रति कुछ नेगेटिव नहीं बोला, तो फिर वो इस्लामिक वर्ल्ड का लीडर नहीं कंसीडर होगा और उसको रिप्लेस ईरान कर सकता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए सऊदी अरेबिया ने भी एक समिट रखी जिसमें ईरान भी आया, क्योंकि इस्लामिक उसमें चीज़ें थी, तो फिर उन्होंने बातचीत की, ISRAEL पे भी प्रेशर बनाने का कोशिश किया, लेकिन अभी युद्ध की स्थिति बनी हुई है। तो इस युद्ध की स्थिति से सारी चीज़ें जो है वो जो एक चीज़ अचीव की जा रही थी तो वो बहुत ही डिले हो जाएंगे। ऑल्दो पता नहीं चार पाँच दस साल में क्या होगा, लेकिन जो चीज़ें मान लो नॉर्मलाइज्ड सिचुएशन में चल रही थी वो वो चीज़ें डिले हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि अपना अपना सबका इंटरेस्ट। तो ये ओवरऑल थोड़ी सी चीज़ें आपके मन में रखनी है। अब इसमें देखो नुकसान किसका है। अब हम तो यहाँ बैठे बैठे जो है मान लो हम, हम हमारे देश में जैसे अब जैसे इंडिया है, इंडिया ने साफ साफ इस चीज़ को बोला है, इंडिया का जो ऑफिशियल पोजीशन है कि वो टू स्टेट थ्योरी को मानते हैं। दूसरा, इंडिया ने जो ह्यूमैनिटेरियन एड है वो प्रोवाइड की है। इंडिया ने जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हैं उसको जो है कहा है कि इसको रुकना चाहिए, और इंडिया ने जो हमस के द्वारा टेररिस्ट अटैक है उसको भी क्रिटिसाइज़ किया है। तो इंडिया ने हर एक आयाम को ध्यान में रखा है। हमारे देश में भी जो मतलब मतलब आप कह सकते हैं कि इस इशू को लेके एक प्रकार से इंक्लिनेशन आपको देखने को मिलेगा, फ़लस्तीन का जो इशू है। लेकिन हमें समझना है कि ये ओवरऑल ये बहुत ही इंटरनेशनल लेवल पे बड़े बड़े लीडर्स का एक गेम है और उसमें कौन अफेक्ट हो रहा है, फ़लस्तीनियंस जो हैं वो अफेक्ट हो रहे हैं। इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कोई भी देश अगर किसी पे बहुत निर्भर होता है तो वो एक टूल के रूप में इस्तेमाल होता है। आप जीवन में भी ये प्रिंसिपल यही है कि अगर आप किसी पे बहुत निर्भर है तो उसका जब इंटरेस्ट होगा तो आपके को काम मिलेगा, जब उसका इंटरेस्ट नहीं होगा लात मार देगा, बस हो गया। तो यही यही दुनिया की रीत है, यही इंडिविजुअल की रीत है, यही इंटरनेशनल लेवल की रीत है। इसीलिए आपको खुद इंडिपेंडेंट होना है, अपने इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म को डेवलप करना है, तभी आप आगे बढ़ सकते हो।
लाइफ में भी आगे बढ़ सकते हो और देश भी आगे बढ़ सकता है और बाहरी इंटरफेरेंस को भी आप रोक सकते हो, ये बहुत ज़रूरी है। तो ये ओवरऑल पर्सपेक्टिव आपको ये GEOPOLITICS का थोड़ा सा देखना है। यही सारी बातें इस आर्टिकल के अंदर लिखी हुई हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेन जो है कर दिया है, ठीक है। इसका पीडीएफ मैं आपसे शेयर कर दूंगा तो आप लोग देख लेना, ठीक है। यही सारी बातें जो है मेंशन है, जो लिखा हुआ है सारा। तो ऐसे का टॉपिक देख लो, निबंध का टॉपिक है it is better to live your own destiny imperfectly than to live an imitation of somebody else life with perfection. ये मैंने फ़लस्तीन और ISRAEL का जो इशू है ना उसको ध्यान में रखते हुए ये लाइनें ली हैं, ठीक है। ये जो लाइनें हैं ना आई थिंक भगवत गीता में है ये, ठीक है। तो ये जो है ये चीज़ें आप अगर थोड़ा लिखोगे ना तो हज़ार ग्यारह सौ शब्दों में लिखो और ग्रुप में डालो, रीड करने दो। आप जो निबंध लिखते हो दूसरे स्टूडेंट्स हैं उनको रीड करने दो, दूसरा लिख रहा है आप उसको रीड करो, एक दूसरे से सीखने का कोशिश करो, ठीक है, बहुत हेल्पफुल है। तो ये ऐसे टॉपिक आप थोड़ा सा फोकस करें लिखने के वीक में एक ऐसे मैं आपको दे ही रहा हूँ तो आप देखें। प्लस आपका Saurabh Pandey, Saurabh Pandey U P S C dot com, उसकी लिंक मैं डाल दूंगा वेबसाइट की, उस पर जाके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कोर्स के बारे में आप लोग को जानकारी उसमें मिल जाएगी। नई वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है, उसका मैं डिटेल आपको सारा शेयर कर दूंगा, ये आप लोग जाना। और अभी जो है ऐप डाउनलोड करना, Saurabh Pandey CSE app, और इस संडे को शेड्यूल टेस्ट है, प्लीज़ इसको देना सीरियसली। जो चौबीस की तैयारी कर रहे हैं, टोटल फिफ्टी टेस्ट है, ये फिफ्थ टेस्ट है, चार अगर आप मिस कर चुके हो पांचवा टेस्ट आप मिस ना करें, ठीक है। और इसका प्राइस मंडे से इंक्रीज हो जाएगा, इस टेस्ट सीरीज़ का भी प्राइस बढ़ जाएगा और आकलन का सीरीज़ का भी मंडे से प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अब इसमें सफिशिएंट बच्चे आ चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग जो है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें, तो सर टोटल फिफ्टी टेस्ट है, तो मैंने इनिशियल अर्ली ऑफर में आपको ये प्राइस बहुत ही कम रखा हुआ है, but this price will also increase. Total fifty test है, ये ध्यान में आप रखें। और अभी आप जो है ज़रूर से टेस्ट को दें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, ये आपका Saurabh Pandey UPSC जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे आप चाहें तो अपने आंसर को पोस्ट कर सकते हैं, अगर आप इवेल्युएट नहीं भी कराना चाहते तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर, आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और कोशिश करें रेगुलर सेशन अटेंड करने की। संडे का थोड़ा टाइम फ्लेक्सिबल होगा, कल वर्ल्ड कप का फाइनल भी है, तो मुझे नहीं लगता आप लोग थोड़ा उठोगे क्या करोगे, लेकिन फिर भी अपनी पढ़ाई को थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। ये चैलेंज होते हैं, छोटे छोटे चैलेंजेस होते हैं, जैसे दिवाली के टाइम पे आपने काफ़ी सारा समय जो है आपको जो पढ़ाई के लिए देना चाहिए उसमें काफ़ी सारा समय आपने नहीं दिया। मैंने तो सेशन लिया भी था, आप फाइव एम सीरीज़ का भी सेशन लिया था, ठीक है, बट आप लोग को पढ़ना, आप सेशन जिनके लिए लिया जा रहा है वही नहीं पढ़ेंगे तो कैसे चलेगा। तो थोड़ा सा आप सीरियस लें अपनी तैयारी को, अब टाइम ज़्यादा नहीं है और पढ़ाई करते रहें। All the best, thank you everyone, और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें।